तो recently Samsung ने लॉंच किया आपने Samsung S20 series जिसमें S20, S20 Plus और Surprising S20 Ultra था जो कुछ जाला ही Ultra हो गया उसके बाद Samsung Z Flip लॉंच किया उन्हों या Z Flip जैसे भी आपको कहा है यह जो Z Flip है यह Samsung Fold का successor नहीं है जो Samsung Fold आया था उसका successor नहीं है क्योंकि इसमें 855 Plus processor तो आप उसे इसका successor नहीं मान सकते है इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung S20 Ultra के बारे में कुछ जाता ही over the top specifications है एक हिंट देता हूँ इसमें आपको 16GB का RAM मिल जागा अब तो इस वीडियो में इंट्रेट हो गए होंगे वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक करना सब्सक्राइब करना इस वीडियो में बात करेंगे कि इसका availability क्या होने वाल है प्राइसिंग क्य जो मिनी आता है उसका कुछ 7.9 inches है वो एक टैबलेट है तो मतलब almost एक टैबलेट के साइज में आपको एक फोन मिल रहा है 6.9 inches का QSD प्लस डैने में डिस्प्लेई अमेजिंग 120 Hz का इसका refresh rate है पर आपको एक बात नोटिस करना पड़ेगा QSD में इसका refresh rate हो 60 Hz है उसे आपको पैर करोगे और वो भी AMOLED डिस्प्लेई तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए उसके साथ सामने आपको एक इंफिनिटी ओ डिस्प्ले मिल जाता है आपने देखा होगा Samsung ने एक छोटा सा ट्रेंड श्यू रिकिया इसमें सेंटर में उनका कैमरा होता है कुछ मिल जाता है तो ओर डिस्प्लेई इस हुमंगर्स हुज और इस बार नहीं है जैसे आपने देखा होगा Samsung के S-Series में होती है काफी लोगों को पसंद होती है पर बहुत लोगों को पसंद नहीं होता क्योंकि दूरबिल्टी में को प्रॉब्लम होता है और बहुत ही हलका नोटीजबल है ओवर ओर डिस्प्लेई अमेजिंग के बारे में बात कर लेते हैं सर्प्राइज मत हो जाना 108 मेगापिक्सल का प्राइमेरी क्यामरा मिल जाते है जिसका अपर्चर है 1.8 इसमें आपको आपको आप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाता है और उसके बाद इंट्रेस्टिंग या हाइलाइट कह सकते हैं वह आपको एक मिलेगा टेलीफोटो कैमरा 48 मेपिक्सल के टेलीफोटो कैमरा जिसमें आपको मिल जाएगा OIS मतलब टेलीफोटो में भी आजकल OIS मिल रहा है और अमेजिंग है 10x आपको आप्टिकल ज सब्सक्राइब है तो शेकिन नहीं होगा अगर आप जूम भी करोंगा तब भी शेकिंग नहीं होगा अब अब देखते हैं कि कैमरा रिव्यूज आएगा तो देखा जाएगा कि कैसा है वैसे जो इनका याउमी का कैमरा था मी नोट 10 जिसमें 108 मेगापिक्सल कैमरा तो इसमें आप 8K वीडियोज भी शूट कर सकते हो 8K at 24 fps मतलब इसका प्रोसेसर इतना ज्यादा केपबल है प्रोसेसर के बारे में भी बात करेंगे प्रोसेसर इतना ज्यादा केपबल है कि आप इसमें 8K 24 fps पे वीडियोज भी बना सकते हो अमेजिन यार तो सब कुछ बीस्ट रहते हैं वह इक वेल आमेजिंगल पास्ट अगर बात कर देश कर राम उप्शंस की तो आपको मिल जाए 12GB RAM और 16GB RAM का उप्शन 16 GB RAM वो समझ नहीं कि 16 GB RAM से अपर करो गए क्योंकि मेरी यूप्टव is HP-O1 तो उसमें मैं 32 करा एक साल तो जब तक मैं यूज करता था एक साल दो साल यूज कि उसमें 30gb RAM अब प्रिम्यर पोड़ोफ सब रिसेंट पर चलता है कोई प्रोलम नहीं है तो मिन्हें नहीं है कि कॉन से ऐसा एसा एक रिसोर्स भाइख एक गीम है ऐंड्रोइड मैं जो इतना रैम को यूज करेगा इतना रिसोर्स लेगा तो म को तोटा से गिमिक लगता है पर आप कह सकते हैं कि फ्यूचर पूफ है क्योंकि आपको इसमें 5G सपोर्ट में मिल जाएगा मिलिमेटर वेवस को भी सपोर्ट करता है और 6Ghz 5G वेवस को भी सपोर्ट करता है अब बताना है कि कैसा लगा ओर-टॉप प्रोसेसर है आपको 256GB 128GB और 512GB का मेमरी ऑप्शन्स मिल जाता है तो ब्लेसिंग फास्ट होने वाला है तो सफ्ट्वर साइड आफ तिंग्स में बात करें तो इसमें आपको मिल जाएगा तो इसमें तोटास और चेंजिस किया गया है सॉफ्ट्वर उप्शन में तो ओवर रॉल सॉफ्ट्वर में भी कोई परिशानी नहीं है बात कर लेते हैं आपको मिल जाएगा 5000 मिल एंपर का बैटरी और इसे चार्ज करने के लिए आपको 45 वाट का सुपर चार्ज फास्ट चार्ज जो भी रहन है वह मिल जाएगा वैसे बॉक्स पर मेरे सबसे 25 वाट का चार्जब गिवन है तो यह आपको नोटिस करना पड़े जाएगा क्योंकि काफी जादा रिसोर्स है याद 865 मिल जाता है आपको 6.9 इंचेस का QHD प्रस डिस्पले मिल जाएगा 120 हर्ट भी मिल जाएगा तो बैटरी को तो काफी जादा लेने वाला है पर पांसे सा मिल एंपर बैटरी और जल्दी चार्ज भी हो जाएगा तो चलता तो अभी बात करते प्राइसिंग के बारे में यहाँ पर देता हूं बताना प्राइसिंग क्या होने वाले मैं पॉस करद आखता चलो वान थ्रीन डबल नाइन मतलब लगब लगवाएक लाग एक लाग के आसपास मिल जाएगा इंडियं प्रिस में पर अब हमें ये नहीं पता है कि इंडिया में क्या प्राइशिंग होगा इसका जो प्री रिजिस्ट्रेशन से वह शुरू हो गया एस्ट इस टोट सा महेंगा ही प्राइस करते हैं उससे कम नहीं करेंगे एक सूपर फोन है तो आकर बहुत लोगों का उप्शिन बढ़ेगा जिन्हें कहते हैं कि यार एक लाग चाली का आइफोन लेंग प्रो मैक से लेना है तभी पर्फोर्मेंस मेलेगा अभी एंड्रोइड पे एक उप्शिन मिल गया है आपको एक लाग पंद्रा या एक लाग बाति जिंदर के लिएब बाल से सदस्क्राइब कर लेना करता है अग्ले वीडियो मतले की या